हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kohad, welcome to my channel. Friends, आज मैं दो महीने से लेकर छः महीने के बच्चों के लिए बहुत ही प्यारा सा Cardigan बनाकर लाई हूँ। आज मैं आपको ये बेबी Cardigan बनाना सिखाऊँगी कि ये कैसे बनाया गया है। इस बेबी Cardigan को मैंने आगे बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप सिखाया है। अगर आप भी इस Cardigan को बनाना सीखना चाहती हैं तो वीडियो को एंड तक देखिए। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इस बेबी Cardigan को बनाने के लिए मैंने ये ऑरेंज और बटर क्रीम कलर की ऊन ली है और इसमें मैंने नौ नंबर की सिलाई यूज की है। इस बेबी Cardigan को बनाने के लिए यहाँ पर इसमें मैंने साठ फंदे लिए हुए हैं। ये जो ऊपर मैंने डबल कलर का डिजाइन बनाया हुआ है, इस डिजाइन को बनाने के लिए हमें छः के मल्टीपल फंदे लेने होते हैं। तो साठ फंदे में ये इस तरह से एडजस्ट हो गया है। अब मैं आपको पहले थोड़े से फंदे डाल के ये बॉर्डर और ये डिजाइन बनाना बताऊंगी। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने डिजाइनर फंदे डाले हुए हैं। तो यहाँ पर भी मैंने ये डिजाइनर ही फंदे डाल लिए हैं। तो यहाँ पर मैंने ये चौबीस फंदे लिए हैं छः के मल्टीपल करके, क्योंकि छः के मल्टीपल में ही हमारा ये डिज़ाइन एडजस्ट होगा। अब मैं आपको यहाँ पर थोड़े से फंदे में ये बॉर्डर और ये डिजाइन बुनकर बताऊंगी। तो ज़्यादा फंदे में आपका, जैसे यहाँ पर मैं बताऊंगी, सेम टू सेम एडजस्ट हो जाएगा। तो फंदे आप देखिए इस तरह से हल्के से लूज डाल लीजिए, ज़्यादा टाइट नहीं होने चाहिए। उसके बाद सीधी साइड से इस तरह से धागा अपनी तरफ करके और पूरी सिलाई को आप उल्टा उल्टा बुन दीजिए। तो देख लीजिए, इस तरह से धागा अपनी तरफ रखना है और उल्टे फंदों के साथ बुनते हुए सिलाई को कंप्लीट कीजिए। तो ये देखिए, सीधी साइड से सिलाई को मैंने पूरा उल्टा उल्टा बुन लिया है। अब उल्टी साइड से भी हम सिलाई को उल्टा ही बुनेंगे। तो फिर से धागे को अपनी तरफ रखिए और इस तरह से उल्टे फंदों के साथ बुनते हुए उल्टी साइड से भी सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने ये दो सिलाइयाँ उल्टी उल्टी बनाई हैं, तो मेरे पास ये एक लाइन आ गई है। तो यहाँ पर मैंने ये चौदह सिलाइयाँ कंप्लीट की हैं, जिसमें ये सात लाइनों का बॉर्डर बनके कंप्लीट हो गया है। तो एक बार फिर से देख लीजिए, आगे आपने ऐसे ही रिपीट करनी है ये चौदह सिलाइयाँ। अब ये तीसरी सिलाई आ गई आपकी सीधी साइड पर, तो इसे भी आप इसी तरह से धागा अपनी तरफ करके उल्टा बनाइए, फिर उल्टी साइड से भी उल्टा बुन लीजिए। तो ऐसे करते हुए आप अपनी चौदह सिलाइयाँ कंप्लीट कर लीजिए। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने सिर्फ चार सिलाइयाँ कंप्लीट की हैं। अब मैं आपको ये डबल कलर का डिजाइन बनाना बताऊंगी। तो आप अपनी चौदह सिलाइयाँ कंप्लीट कीजिए और सीधी साइड से फिर अपना सेकंड कलर जॉइंट कर लीजिए। अब जैसे मैं आपको यहाँ से ये डिजाइन बनाना बताऊंगी, आप अपने प्रोजेक्ट पर सेम टू सेम डिजाइन बनाना शुरू कीजिए, तो लास्ट तक सेम आपका एडजस्ट हो जाएगा। तो ये देखिए, हमने अपना सेकंड कलर जॉइंट कर लिया है। तो अब हम देखिए यहाँ पर पांच फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। उसके बाद दो फंदों को इस तरह से स्लिप कर देंगे। इनको बनाना नहीं है, स्लिप करना है। ये पहला फंदा हमारा स्टिच है, इसे छोड़कर चार फंदे सीधे बनाए, दो फंदे स्लिप किए। यही छः छः फंदे का डिजाइन बार बार रिपीट करते जाना है। तो फिर से देख लीजिए, चार फंदे सीधे बनाएँगे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर से हम दो फंदे स्लिप करेंगे। ये डिजाइन सीधी साइड से शुरू होता है, चार सिलाइयों का डिजाइन आठ सिलाइयों में कंप्लीट होता है। एक कलर की इसमें सिर्फ दो ही सिलाइयाँ बनती हैं। तो ध्यान से देख लीजिए, फिर से डिजाइन को रिपीट करेंगे। चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर से दो फंदे स्लिप करेंगे। आपके जितने भी फंदे हों, यही छः छः फंदे का डिजाइन बार बार बनाते जाइए। तो लास्ट में आपके पांच फंदे बचेंगे, इनको आप सीधा बुनिए। एक, दो, तीन, चार और ये पांच। तो देखिए स्टार्टिंग में भी आपके पांच सीधे बुने गए हैं और लास्ट में भी। अब आ जाइए इसकी उल्टी साइड पर और दूसरी सिलाई पर। उल्टी साइड से भी हमें जो बनाए हुए फंदे हैं उनको उल्टा बुनना है, लेकिन जो हमारे स्लिप किए हुए फंदे हैं उनको फिर से स्लिप कर देना है। तो पांच फंदे हमने उल्टे बनाए, दो फंदों को ऐसे स्लिप करेंगे, फिर धागे को अपनी तरफ रखेंगे देखिए, और चार फंदे हम ये उल्टे बुन लेंगे। दो फंदों को ऐसे स्लिप करेंगे, चार फंदे उल्टे बनाएंगे। पूरी सिलाई में आपने ऐसे ही बुनते जाना है। दो फंदे आपके स्लिप हैं, चार फंदे आपने उल्टे बनाए हैं। लास्ट में आपके पांच फंदे होंगे, इनको आप उल्टा ही बुन दीजिए। तो दो सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। अब आ जाइए इसकी तीसरी सिलाई और चौथी सीधी साइड पर। तो जो हमारी चार सिलाइयाँ बनेंगी वो इस तरह से दो इस कलर की और दो इस कलर की बनेंगी। तो अब हमारी तीसरी सिलाई है और ये सीधी साइड है। तो ये जो हमारे बनाए हुए फंदे हैं इनको हम अपने बॉर्डर वाले कलर से सीधा बुन देंगे। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। और जो हमारे स्लिप किए हुए फंदे हैं इनको हम फिर से स्लिप कर देंगे। फिर आगे जो चार फंदे हमारे बनाए हुए हैं उनको हम सीधा बुन देंगे और दो फंदे जो स्लिप किए हुए हैं इनको फिर से स्लिप करेंगे। पूरी सिलाई में आपने ऐसे ही बनाते हुए जाना है। ये डिजाइन जितना देखने में सुंदर है, बनाने में उतना ही आसान है। छोटे बच्चों के स्वेटर पर ये डिजाइन बहुत ही सुंदर लगता है। तो ये देखिए, हमने जो बनाए हुए सभी फंदे थे उनको बुना है, जो स्लिप किए हुए हैं उनको फिर से स्लिप किया है। तीन सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। चौथी सिलाई उल्टी साइड से जो बनाए हुए फंदे हैं अब इनको हम सीधा बनाएंगे। देखिए धागे को पीछे करेंगे, और इस तरह से इन फंदों को सीधा बुन लेंगे। तीसरी और चौथी दोनों सिलाइयाँ हमें सीधी सीधी बुननी है। तो ये स्टार्टिंग के पाँच फंदे मैंने सीधे बनाए, धागे को अपनी तरफ़ करेंगे और ये जो स्लिप किए हुए फंदे हैं इनको हम फिर से स्लिप कर देंगे, धागे को पीछे लेकर जाएँगे, चार फंदे ये सीधे बनाने हैं। फिर धागे को अपनी तरफ़ करेंगे, स्लिप किए हुए फंदों को स्लिप कर देंगे, धागे को पीछे ले जाएँगे, चार फंदे हम ये सीधे बुनेंगे। और ये आपने ध्यान में रखना है, जो फंदे हम स्लिप करते हैं और इनके पीछे से जो धागा जाता है ये ज़्यादा नहीं खींचना चाहिए, आपका नॉर्मल होना चाहिए, नहीं तो ये आपका जो डिज़ाइन है ये सुकड़ जाएगा और आपके प्रोजेक्ट की जो लुक है वो अच्छी नहीं आएगी। तो बनाए हुए फंदों को हमने सीधा बनाया और स्लिप किए हुए फंदों को हमने स्लिप किया। चार सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। अब हमें फिर से इन्हीं चार सिलाइयों को रिपीट करना है। तो देखिए सिर्फ ये जो हमारे स्लिप के हुए फंदे हैं इनकी जगह चेंज हो जाएगी। ये जो हमारे चार फंदे बनाए हुए हैं इसके ठीक बीच के दो फंदे हमें स्लिप करते जाना है। तो हम अपना क्रीम कलर का धागा लेंगे और ये देखिए यहाँ पर एक और ये दो, ये दो फंदे सीधे बनाएँगे और इन दो फंदों को स्लिप कर देंगे। फिर से हम चार फंदे सीधे बनाएँगे और ये धागा यहाँ से यहाँ तक जो जा रहा है ये आपका थोड़ा सा लूज होना चाहिए। एक, दो, तीन और ये चार। ये स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़कर दो फंदे स्लिप किए, चार फंदे सीधे बनाए। अब इसी को बार बार रिपीट करते जाना है। तो देखिए दो फंदे इस तरह से स्लिप करेंगे, चार फंदे सीधे बनाएँगे, एक, दो, ये देखिए ये दो स्लिप किए हुए फंदे हैं इन चार के बीच में आ रहे हैं अब ये तीन और ये चार, और जो चार के ठीक बीच वाले फंदे हैं उनको हम स्लिप कर रहे हैं। फिर से चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार, फिर दो फंदे स्लिप करेंगे। लास्ट में आपके दो ही फंदे बचेंगे, इनको आप सीधा बना दीजिए। अब आ जाइए इसकी उल्टी साइड पर और छठी सिलाई पर। जो बनाए हुए फंदे हैं उनको हम उल्टा बुन देंगे और जो स्लिप किए हुए फंदे हैं उनको हम फिर से स्लिप करते जाएँगे। तो दो फंदे हमने उल्टे बनाए, दो फंदों को स्लिप किया, फिर चार फंदे ये उल्टे, फिर से हमारे जो दो फंदे स्लिप किए हुए हैं इनको हम स्लिप करेंगे, फिर चार फंदे उल्टे बनाएँगे। पूरी सिलाई में आपने ऐसे ही बुनते हुए जाना है, सिर्फ डिजाइन की जगह चेंज हुई है, बाकी बनाने का तरीका बिल्कुल सेम है।
तो ये देखिए लास्ट के दो फंदे हमारे उल्टे आ गए। तो छह सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। सातवीं सिलाई है और सीधी साइड है। सातवीं सिलाई पर फिर से हमारा ये बॉर्डर वाला कलर आएगा और जो बनाए हुए फंदे हैं उनको हम सीधा बनाएंगे और जो स्लिप किए हुए हैं उनको हम फिर से स्लिप करते जाएंगे। तो दो फंदे देखिए सीधे बनाए, दो स्लिप किए। अब चार फंदे जो हमारे बनाए हुए हैं इनको हम सीधा बुनेंगे। तो ऐसे करते हुए आप इसकी पूरी सिलाई को कंप्लीट कीजिए। तो ये देखिए सातवीं सिलाई को हमने बुन लिया है। अब आ जाइए उल्टी साइड पर और आठवीं सिलाई पर। आठवीं सिलाई इसकी ठीक चौथी सिलाई के जैसे बनेगी। जो हमारे बनाए हुए फंदे हैं इनको हम सीधा बनाएंगे और जो स्लिप किए हुए हैं उनके लिए धागा अपनी तरफ करेंगे। दोनों फंदों को पहले स्लिप कर देंगे, फिर धागे को वापस पीछे ले जाएंगे और चार फंदे अब ये सीधे बनाएंगे। पूरी सिलाई हमने ऐसे ही करना है, बनाए हुए फंदों को बुनना है और जो हमारे स्लिप किए हुए हैं उनको स्लिप करना है। तो देखिए धागे को अपनी तरफ कीजिए, इन दो फंदों को स्लिप कीजिए, फिर धागे को पीछे की तरफ कर दीजिए और चार फंदे ये सीधे बनाइए। फिर से धागे को अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे स्लिप, धागा पीछे, चार फंदे सीधे बनाएंगे। फिर से हम धागे को अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे स्लिप, धागा पीछे और लास्ट के दो फंदे आपके सीधे आ जाएंगे। तो ये देखिएगा आठ सिलाइयों में ये डिजाइन ओवर हो जाता है। अब आपको इन्हीं आठ आठ सिलाइयों को बार बार रिपीट करना है। नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग के लिए देखिए फिर से ये क्रीम कलर का धागा लेंगे और यहाँ पर पांच फंदे सीधे बनाएंगे और ये वाले जो चार हैं इसके चार के बीच वाले दो फंदे हम स्लिप करेंगे, फिर चार फंदे सीधे, दो फंदे स्लिप, चार फंदे सीधे, दो फंदे स्लिप और लास्ट में आपके पांच फंदे सीधे आ जाएंगे। तो इस तरह से इस डिजाइन की नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग हो जाएगी। फिर आपने देखिए इसी डिजाइन को रिपीट करते हुए इस बेबी Cardigan की आर्म होल तक की लेंथ बनानी है। तो मैंने इसकी जो आर्म होल तक की लेंथ बनाई है वो साढ़े आठ इंच बना के तैयार की है। तो ये देखिए मैं आपको नाप के दिखा देती हूँ, यहाँ से यहाँ तक ये पूरा साढ़े आठ इंच बना हुआ है। तो आप भी इसे इसी तरह से साढ़े आठ इंच बना लीजिए। उसके बाद इसमें हमने आर्म होल की कटिंग की है। आर्म होल की कटिंग तीन दो एक से की है और उसकी जो हमने फिर ऊपर लेंथ बनाई है ये देखिएगा राउंड में हमारी ये जो है पाँच इंच बनी हुई है। तो आप इसी तरीके से नाप लीजिए। ये जो इसकी राउंड होती है इस पे यहाँ इंची टेप लगा के और ऊपर तक आप इसे पाँच इंच तक बुन के तैयार कर लीजिए। तो टोटल इसकी जो हमारी लेंथ बनी है साढ़े आठ इंच नीचे और राउंड में साढ़े पाँच बनी है।
तो जो राउंड में होती है ना, ये वाली लेंथ ज़्यादा हो जाती है, लेकिन इस तरीके से जब हम इसको नाप कर देखेंगे तो ये पूरी बारह इंच आपकी बनेगी, क्योंकि जो डेढ़ इंच होती है वो राउंड होती है। तो बारह इंच का हमारा बैक पार्ट कंप्लीट हो गया है। अब हमें इसके फ्रंट के दोनों पार्ट बनाने हैं, क्योंकि छोटे बच्चों के लिए बटन वाले Cardigan ज़्यादा बेस्ट होते हैं। तो ये देखिए, एक पार्ट मैंने इसका आर्म होल तक का बना लिया है। बैक पार्ट में हमने फंदे लिए हैं साठ। तो जब इसके हम फ्रंट वाले पार्ट में लेंगे तो साठ का आधा करेंगे, यानी साठ का हाफ तीस हो गया, तो तीस एक पार्ट के और तीस एक पार्ट के। फिर हमें इसमें बटन पट्टी साथ के साथ बनानी है। तो बटन पट्टी के इसमें मैंने चार फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं, यानी तीस और चार चौंतीस फंदे से मैंने ये वाला पार्ट बुना है। चौंतीस में से सात फंदे की मैंने ये बटन पट्टी बनाई है और बाकी में हमारा ये डिजाइन एडजस्ट हो गया है। तो अब हमें सेम साइड से साइज का दूसरा पार्ट बुनना है। तो इसमें भी मैंने ये चौंतीस फंदे डाले हुए हैं। इस वाली साइड पर मैं देखिए बटन लगाऊंगी और इसमें बटन होल बनाऊंगी। तो अब मैं आपको बटन होल भी बनाना बताऊंगी और फ्रंट वाले पार्ट में इस डिजाइन को एडजस्ट करना बताऊंगी। तो ये देखिएगा, दोनों पार्ट में अंतर सिर्फ इतना आया है कि इस वाले पार्ट में हमारा जो डिजाइन है यहाँ से शुरू हुआ है और बटन पट्टी इसकी लास्ट में बनी है, लेकिन इस वाले पार्ट में यहाँ पर हमारी बटन पट्टी बनेगी और यहाँ पर जाकर इसमें हमारा इधर डिजाइन एडजस्ट होगा। तो अब इसमें हम पहला बटन होल बनाएंगे। तो देखिए एक, दो, तीन और ये चार। तो मैंने इसमें ये आठ सिलाइयाँ बनाई हैं जिसमें मेरी ये चार लाइनें आ गई हैं। तो आठ सिलाई बुनने के बाद नौवीं सिलाई पर मैं इसमें पहला बटन होल बनाऊंगी। सात फंदे की जो हमारी बटन पट्टी बनी है उसमें से हम देखिए इस तरह से एक, दो, तीन और ये चार फंदे उल्टे बनाएंगे। इस तरह से लपेट कर एक जाली बना देंगे और फिर हम दो फंदे का एक फंदा बना देंगे और फिर एक फंदा और हम उल्टा बुनेंगे। तो देखिए दो, चार, ये जाली पाँच, छः और ये सात। तो सात फंदे की हमारी ये बटन पट्टी हो गई है। और अभी हमें देखिए सात लाइनों का यानी चौदह सिलाइयों का बॉर्डर बुनना है। तो अभी हमारी ये नौवीं सिलाई है। तो अब इसे हम सीधी साइड से भी उल्टा बुनेंगे और उल्टी साइड से भी उल्टा बुनते हुए ये वाली चौदह सिलाइयाँ कंप्लीट कर देंगे। तो ये देखिए चौदह सिलाइयाँ हमने इस बॉर्डर की कंप्लीट कर ली हैं और यहाँ पर पहला बटन होल इसका बन गया है। तो आप इस तरह से रख के देख सकती हैं, फंदे डालने के बाद दोनों पार्ट की किनारी सीधी साइड पर आनी चाहिए।
अब इन दोनों पार्ट में आगे डिजाइन एडजस्ट करने में भी अंतर सिर्फ इतना आएगा कि हम यहाँ से अपना धागा ज्वाइंट करेंगे और डिजाइन को बुनना शुरू करेंगे। यहाँ पर हमें ऑरेंज और ये क्रीम दोनों कलर लगाने होंगे और बटन पट्टी बुनने के लिए एक छोटा सा गोला बना के अलग से यहाँ पर लगाना पड़ेगा, क्योंकि हमारे यहाँ से धागा शुरू हो रहा है। लेकिन जब आप इस वाले पार्ट में बुनेंगे तो इसमें सिर्फ आपको दो ही गोले की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि बटन पट्टी के बाद यहाँ से सीधी साइड से डिजाइन शुरू हो जाएगा। लेकिन एक पार्ट को बुनेंगे तो आपको तीन गोले लगाने पड़ेंगे। अब देखिए हमने जब इस वाले पार्ट में डिजाइन को बनाना शुरू किया तो यहाँ पर क्रीम कलर का धागा ज्वाइंट करने के बाद तीन फंदे सीधे बनाए, दो फंदे स्लिप किए, चार फंदे सीधे, दो स्लिप किए, चार सीधे, दो स्लिप, चार सीधे, दो स्लिप और लास्ट में इसमें चार फंदे सीधे आए हैं। अब जब हम इस वाले पार्ट में डिजाइन को बुनेंगे तो सबसे पहले ये जो हमारे सात फंदे बटन पट्टी के हैं इनको बुन लेंगे। तो मैं देखिए इनको पहले उल्टा बना लेती हूँ। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। अब देखिए यहाँ उल्टी साइड से इसमें मैं अपना सेकंड कलर ज्वाइंट कर लूँगी। तो ये देखिए यहाँ से मैंने ये सेकंड कलर अपना बांध लिया, तो आप भी इसी तरह से बांध लीजिए। अब जैसे यहाँ पर हमारे चार फंदे सीधे आए हैं तो डिजाइन अब हमें पट्टी वाली साइड से शुरू करना है। तो अब जैसे यहाँ पर हमारा इसका लास्ट में आया था वो हम यहाँ शुरू से बुनना शुरू करेंगे। तो ये देखिए ये जो हमारा धागा है इसको ऐसे ले लेंगे और क्रीम कलर के धागे से चार फंदे हम सीधे बनाएंगे। उसके बाद हम दो फंदे स्लिप कर देंगे। ये जो हमने डिजाइन बनाया अब चार फंदे सीधे और दो स्लिप, इसी को बार बार रिपीट करते जाएंगे। तो देखिए एक, दो, तीन और ये चार फंदे सीधे बनाए, दो फंदों को स्लिप करेंगे, एक, दो, तीन और ये चार फंदे सीधे बनाएंगे, दो फंदों को स्लिप करेंगे। यही छः छः फंदे का डिजाइन इसमें बार बार रिपीट करना होता है। और लास्ट में देखिए आपके तीन फंदे बच गए हैं। जैसे कि हमने यहाँ से शुरू में तीन फंदे सीधे बनाए थे, दो स्लिप किए थे, वही हमारा यहाँ पर आ गया। दो फंदे स्लिप करने के बाद लास्ट के तीन फंदे सीधे आ गए हैं। अब ये जो डिजाइन है ये मैंने आपको आठ सिलाइयों में बुन के बताया है, तो उन्हीं आठ सिलाइयों को अब बार बार रिपीट करना है। उल्टी साइड से आप बनाए हुए फंदों को बनाइए और स्लिप किए हुए फंदों को स्लिप कीजिए।
तो ये देखिए, उल्टी साइड से मैंने बनाए हुए सभी फंदों को उल्टा बुना है और स्लिप किए हुए फंदों को स्लिप किया है। अब यहाँ पर ये जो हमारी बटन पट्टी है, इसमें छेद नहीं आना चाहिए। तो इस तरीके से आप इस क्रीम कलर को ले लीजिए और इसे फिर आप खींच लीजिए और क्रॉस करवाने के बाद आगे के सात फंदों को आप उल्टा बनाइए। तो ऐसे में ये जो आपकी बटन पट्टी है, इसकी यहाँ से फिनिशिंग अच्छी आएगी। तो क्रॉस आपने इसमें ज़रूर करवा देना है। तो ये देखिए, दो सिलाई इस डिजाइन की कंप्लीट हो गई है। तीसरी सिलाई हमारी पूरी इस वाले धागे से जाएगी। तो बनाए हुए फंदों को सीधा बनाना है, स्लिप किए हुए फंदों को स्लिप करना है और फिर उल्टी साइड से भी हमें चौथी सिलाई को बिल्कुल सीधा बुनना है, लेकिन जो बनाए हुए फंदे हैं उनको सीधा बुनना है और जो स्लिप किए हुए हैं उनको स्लिप करते जाना है। तो मैं तीसरी और चौथी इन दोनों सिलाइयों को बुन लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, चार सिलाइयाँ बनाने के बाद पांचवी सिलाई पर आ गई हैं सीधी साइड पर। तो मैं आपको इसकी पांचवी सिलाई भी बता देती हूँ ताकि आके आपको इसे बुनने में दिक्कत ना आए। तो अब देखिए, ये जो हमने सात फंदे थे ये पट्टी के बुन लिए हैं। धागे को पीछे की तरफ कर देंगे और ये जो क्रीम कलर का धागा है इससे हम इस तरह से क्रॉस करवा देंगे। अब देखिए, ये जो चार फंदे हमने यहाँ पर क्रीम कलर से पहले सीधे बुने थे, फिर ये हमारे ऑरेंज कलर से बुने गए। तो अब इस चार के बीच वाले दो फंदे हमें स्लिप करने हैं, फिर आगे चार हमें बुनने हैं। तो इस चार में से एक फंदे को यहाँ पर सीधा बुन लेंगे, फिर इन दो फंदों को हम स्लिप कर देंगे और अब हम चार फंदे सीधे बनाएंगे। देखिए एक और ये जो स्लिप किए हुए हैं इसके बीच में आ जाएंगे, दो, तीन और ये चार। फिर ये जो चार फंदे थे ठीक इसके बीच वाले दो फंदे स्लिप हो जाएंगे और फिर से हम चार फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर देखिए चार के जो बीच वाले दो फंदे हैं उनको स्लिप करेंगे, फिर चार फंदे सीधे बनाएंगे। बस ये जो धागा आपका पीछे से जाता है इसे थोड़ा सा लूज रखिए, टाइट नहीं होना चाहिए, नहीं तो डिजाइन इस तरह से खिला हुआ नहीं बनेगा। फिर इन दो फंदों को हम स्लिप करेंगे और लास्ट में देखिए आपके अब एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छह फंदे सीधे आएंगे, क्योंकि लास्ट के दो फंदे को हम स्लिप नहीं करेंगे चार बुनने के बाद, इनको हम सीधा ही बुन लेंगे ताकि यहाँ से इस डिजाइन की जो है ये शेप आपकी सही आए। और अब उल्टी साइड से आपने बनाए हुए फंदों को उल्टा बुनना है, स्लिप किए हुए को स्लिप करना है। फिर आपकी सातवीं सिलाई आएगी सीधी साइड पर, ऑरेंज कलर से बनेगी, बनाए हुए फंदों को सीधा बुनेंगे, स्लिप किए हुए को स्लिप करेंगे। फिर उल्टी साइड से भी बनाए हुए फंदों को आपने सीधा बुनना है और स्लिप किए हुए को स्लिप करना है। तो ऐसे में ये आठ सिलाइयाँ कंप्लीट हो जाएंगी।
फिर इन्हीं आठ आठ सिलाइयों को बार बार रिपीट करते हुए जैसे हमने इस वाले पार्ट को आर्म होल तक बुन लिया है, इसको भी हम बुन लेंगे। अब देखिए पहला बटन होल मैंने यहाँ पर बनाया है, थोड़ा सा और बुनने के बाद सेम मैं इसमें दूसरा बटन होल बनाऊंगी। तो पहले हमने जिस पर बटन लगाने हैं वो वाला पार्ट बुन लिया है। बटन आप इस साइड की पट्टी पर भी लगा सकती हैं, इस साइड की पट्टी पर लगा सकती हैं, इससे इसमें कोई अंतर नहीं आएगा। दोनों तरफ आप जहां मर्जी आए बना सकती हैं। आप बराबर बराबर के यहाँ पर कोई भी मार्क लगा लीजिए, जिससे आपको पता लग जाएगा कि एक बटन होल बनाने के बाद दूसरा आपने कितना गैप रखना। तो देखिए दो, तीन, चार, इसमें हम गोल गला बनाएंगे तो पांचवा हमारा यहाँ पर आ जाएगा। तो मैं इसमें पांच बटन होल बनाऊंगी। तो इस तरीके से आप इसमें बटन होल छोड़ते जाइए। अब इस पार्ट की जो है लेंथ मैं यहाँ तक बुन लेती हूँ, फिर इसमें मुड्डे की घटाई और गले की घटाई करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इसकी मैंने लेंथ पूरी कर ली है। अब इसमें हम आर्म होल की कटिंग करेंगे और फिर इसमें गोल गले की घटाई करेंगे। तो इसके बैक पार्ट में हमने तीन दो एक की घटाई की है, तो फ्रंट के दोनों पार्ट में भी अब तीन दो एक की घटाई करनी है। दोनों पार्ट में अंतर सिर्फ इतना आएगा, इस वाले पार्ट में यहाँ पर उल्टी साइड से घटाई शुरू होगी और इस वाले पार्ट में यहाँ सीधी साइड से घटाई करनी है। तो देखिए कैसे करेंगे। यहाँ पर अब हमें ये अपना कलर भी चेंज करना है, क्योंकि एक कलर की इसमें दो ही सिलाइयाँ बनती हैं। तो यहाँ से हमें तीन फंदे की घटाई करनी है। इस ऑरेंज कलर के धागे को हम ऐसे लेंगे और यहाँ से तीन फंदे की घटाई करेंगे। तो ध्यान से देखिए, क्योंकि ये धागा भी हमें साथ के साथ ऊपर करना है। दो फंदे एक साथ लेंगे और दो का एक फंदा यहाँ पर ऐसे बना देंगे। इस फंदे को अब हम लूज रखेंगे, क्योंकि ये अगर टाइट हो जाएगा तो यहाँ से जो मुड्ढे की शेप है वो सही नहीं आएगी। इसको थोड़ा सा ऐसे कर दीजिए और इस फंदे को इतना लूज छोड़ दीजिए। अब ये जो ऑरेंज कलर का मेरा धागा है, आपका कोई और हो सकता है, उसको ऐसे इसके ऊपर से क्रॉस करा दीजिए। क्रीम कलर वाला नीचे है, ऑरेंज वाला ऊपर है। तो अब इस क्रीम वाले को और एक यहाँ से, इन दो फंदे को एक साथ लेंगे और दो का एक कर देंगे। तो दो फंदे की घटाई हो गई है। अब इसको हम वापस से सिलाई के ऊपर लाएंगे। ये ऑरेंज कलर वाला जो धागा है फिर से इसके ऊपर से ऐसे क्रॉस करवा देंगे और एक ये वाला और एक ये नेक्स्ट वाला फंदा, इन दोनों को एक साथ लेंगे और दो का एक कर देंगे। तो ऐसे में यहाँ से हमारी तीन फंदे की घटाई कंप्लीट हो गई है। अब देखिए इस क्रीम वाले को भी पीछे करेंगे और ये जो ऑरेंज वाला है इसे भी हम पीछे की तरफ कर देंगे।
अब आगे हमें अपने डिजाइन को भी एडजस्ट करना है। दो फंदे जो हमें स्लिप करने हैं, ये जो बीच के चार फंदे बनाए हुए हैं, ठीक इसके बीच वाले स्लिप करने हैं। तो ये वाले दो फंदे देखिए हमारे जो है स्लिप किए हुए थे, एक तो घटाई में आ गया है, एक ये बच गया है और एक इधर का। तो अब हम ये दो फंदे सीधे बुन लेंगे। देखिए एक और ये दो, और इन दो फंदों को अब हम स्लिप करेंगे क्योंकि जो चार फंदे हमने बनाए उसके ठीक बीच के ये दो फंदे हैं। तो अब हम देखिए धागे को यहाँ से थोड़ा सा लूज छोड़ के चलेंगे, चार फंदे सीधे बनाएंगे, एक दो तीन और ये चार। अब ये जो चार फंदे बनाए हुए हैं ठीक इसके बीच के दो फंदे स्लिप हो गए, फिर चार फंदे सीधे, एक दो तीन और ये चार। फिर से दो फंदे हम स्लिप करेंगे और चार फंदे सीधे बुनेंगे, एक दो तीन और ये चार। अब ये देखिएगा ये वाले दो फंदे हम स्लिप करेंगे और ये एक फंदा यहाँ सीधा आ जाएगा। अब यहाँ पर देखिए हमारा धागा पहले से है क्योंकि इस वाले पार्ट में हमें तीन गोले लगाने होते हैं, दो ऑरेंज के और एक क्रीम का। जिस कलर से हम बटन पट्टी बनाएंगे उसमें हमारे दो गोले लगेंगे। तो अब इसको हम यहाँ पर क्रॉस करवा देंगे और इस धागे को अपनी तरफ लाएंगे, सात फंदे पट्टी के हम उल्टे बुन लेंगे। उल्टी साइड से बनाए हुए फंदों को उल्टा बुनेंगे और स्लिप किए हुए फंदों को हम स्लिप कर देंगे। अब देखिए उल्टी साइड से सिलाई पूरी करने के बाद अब हमें यहाँ से दो फंदे की घटाई करनी है। तो ये देखिए दो फंदे का इस तरह से एक फंदा करेंगे, इसे थोड़ा सा लूज रखेंगे और नेक्स्ट वाले फंदे को साथ में लेंगे और दो का एक कर देंगे। तो देखिए हमने जो यहाँ पर घटाई की है वो क्रीम कलर के धागे से ही कर दी है। सिलाई अब हमें ऑरेंज कलर के धागे से बनानी है। तो ये देखिए ये जो स्लिप किए हुए फंदे हैं इनको हम फिर से स्लिप कर देंगे और ये जो हमारा ऑरेंज कलर का धागा है इसको लेंगे और आगे के जो फंदे हैं उनको हम इससे बुन लेंगे। इससे क्या होगा, यहाँ पर जो मुड्डे की शेप है वो ख़राब नहीं होगी, इसीलिए हमने इसी धागे से ये दो फंदे की घटाई कर दी है। तो चार फंदे अब ये हम सीधे बनाएंगे, दो हमने पहले स्लिप कर दिए हैं। फिर ये जो स्लिप किए हुए हैं इनको हम स्लिप करेंगे, बनाए हुए फंदों को हम बनाएंगे। उल्टी साइड से भी हमें फंदों को सीधा बुनना है और स्लिप किए हुए फंदों को स्लिप करते हुए उल्टी साइड की सिलाई को पूरा करना है। तो ये देखिए उल्टी साइड की सिलाई को मैंने पूरा कर लिया है। अब हमें जो है यहाँ से एक फंदे की घटाई करनी है और क्रीम कलर के धागे से इसको बुनना है। तो दो फंदे का अब हम यहाँ पर देखिए एक फंदा बना देंगे और धागे को पीछे करके अब ये वाले जो चार फंदे हैं इसके बीच के दो फंदे हमें स्लिप करने हैं। तो एक और ये दो फंदे हम ऐसे सीधे बुनेंगे, ये चार के बीच के दो फंदे हैं, इनको हम स्लिप करेंगे और आगे फिर हम वही चार फंदे बनाएंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे। तो ऐसे करते हुए हम इस सिलाई को बुन लेंगे और उल्टी साइड से भी डिजाइन के अनुसार सिलाई को बुन देना है। तो ये देखिए मुड्डे की घटाई तो कंप्लीट हो गई है। अब इसमें हम पाँच से छः सिलाइयाँ अपने डिजाइन के अनुसार बना लेते हैं, फिर इसमें हम यहाँ से गले की घटाई करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसकी मैंने गले की घटाई करनी है, वहाँ तक की लेंथ बना ली है। मैं आपको इसका नाप भी बता देती हूँ। ये देखिए बैक पार्ट में इसमें हमने जो इसकी आर्म होल की एक घटाई की है, ये राउंड में पाँच इंच बनाई हुई है। तो ये वाली आप इसकी ढाई तक बना लीजिए इस तरह से राउंड में, या आप इस वाले पार्ट के साथ इसको ऐसे रख के देख लीजिए। यहाँ से यहाँ तक जब आपको ये लगे कि आधा बन गया है और आधा हमारा ऊपर का बच गया है, यानी राउंड में ढाई इंच बन गया है, ढाई इंच ऊपर बाकी है। तो अब इसमें हम गले की घटाई करेंगे। तो ये देखिएगा, ये जो हमारे पट्टी के फंदे हैं, पहले तो इनको हम इस तरह से बुन लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। अब इन फंदों को हम एक सेफ्टी पिन में उतार देंगे। तो ये देखिए, ये सात फंदे मैंने सेफ्टी पिन में छोड़ दिए हैं। अब यहाँ पर देखिए हमारे दो धागे हैं, तो हम क्या करेंगे, इस वाले धागे को काट देंगे और इस वाले के साथ इसको हम अटैच कर देंगे। तो दो में से यहाँ पर एक धागा हमारा बच जाएगा। तो ये देखिए, एक धागे को मैंने हटा दिया है। आप किसी भी धागे को हटा सकती हैं, ये आपकी अपनी मर्जी है। अब ये सात फंदे हम ऐसे ही छोड़ देंगे और यहाँ से अब हम तीन फंदे की घटाई करेंगे। तो देखिए इस तरह से दो फंदे एक साथ लेंगे और ये जो हमने दो का एक किया इसे हम इस तरह से लूज रखेंगे। नेक्स्ट वाले फंदे को इसके साथ में लेंगे और दो का एक कर देंगे, फिर से इसे लूज रखेंगे और नेक्स्ट फंदे के साथ में लेकर दो का एक कर देंगे। तो यहाँ से हमने तीन फंदे की घटाई की है। अब हम धागे को पीछे करेंगे। ये जो हमारे बनाए हुए फंदे हैं इनको हम सीधा बनाएंगे और जो स्लिप किए हुए हैं इनको हम स्लिप करते जाएंगे। अब देखिए सीधी साइड पर आ गए हैं। यहाँ से अब हम कलर चेंज करेंगे और डिजाइन के हिसाब से सिलाई को यहाँ तक बना लेंगे।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, डिजाइन के हिसाब से हमने इस सिलाई को कंप्लीट कर लिया है और इन दोनों पार्ट में गले की घटाई का अंतर सिर्फ इतना आएगा कि गले की घटाई इसमें उल्टी साइड से होगी और इस वाले पार्ट में सीधी साइड से होगी। इसमें मुड्डे की घटाई सीधी साइड से हुई है, इसमें मुड्डे की घटाई उल्टी साइड से होगी। दोनों पार्ट में अंतर सिर्फ इतना ही है, बाकी सब कुछ सेम बनेगा। तो ये देखिए, अब हम यहाँ से दो फंदे घटाएंगे। तो दो फंदे का एक करेंगे तो एक फंदा कम हो गया, इसे हम लूज रखेंगे, सिलाई पर लाएंगे और नेक्स्ट फंदे के साथ में लेकर दो का एक कर देंगे। तो दो फंदे की घटाई हो गई। आगे हम बनाए हुए फंदों को बुन लेंगे, स्लिप किए हुए फंदों को स्लिप करेंगे। अब ये देखिए सीधी साइड पर आ गए हैं। अब यहाँ भी हम अपना ये कलर चेंज करेंगे, बनाए हुए फंदों को सीधा बुनेंगे और स्लिप किए हुए फंदों को स्लिप कर देंगे। तो ये देखिए उल्टी साइड पर आ गए हैं और यहाँ से अब हम एक फंदे की घटाई करेंगे और धागे को पीछे करेंगे, बनाए हुए फंदों को सीधा बुनेंगे और स्लिप किए हुए फंदों को हम स्लिप करते जाएंगे। तो ये देखिए फिर से हम इसमें सीधी साइड पर आ गए। अब मेरे पास यहाँ पर पंद्रह फंदे हैं, तो हमें यहाँ पर शोल्डर के तेरह फंदे रखने हैं। तो यानी दो बार और हम एक एक फंदे की यहाँ से गटाई करेंगे, अपने कलर चेंज करते जाएंगे और जितनी हमने ये बैक पार्ट की लेंथ बनाई है इतनी ही हम लेंथ बना लेंगे। तो दो बार आप एक एक फंदा और यहाँ से घटा दीजिए, तेरह फंदे बचेंगे, उनमें आप इसकी लेंथ बनाइए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसकी जो लेंथ है वो कंप्लीट हो गई है। तो यहाँ से मैंने क्रीम कलर के धागे को बिल्कुल हटा के और इसके साथ नोट लगा दी है। अब देखिए एक कलर की इसमें हमने दो दो सिलाइयाँ बनाई है, तो यहाँ पर इस कलर की दो सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। तो अब हम क्या करेंगे, एक सिलाई ये वाली हम सीधी साइड से ऐसे इसी कलर से सीधी सीधी बुन देंगे, ताकि जब हम ऊपर से इसके कंधे जोड़ें तो ये कलर आपस में अच्छे से मैच हो जाएं। तो सभी फंदों को बुन देना है, जो बनाए हुए हैं उनको भी और जो स्लिप किए हुए हैं उनको भी। तो ऐसे देखिए ये हमारे तेरह फंदे हैं कंधे के, इनको हम इस तरह से बुन लेंगे। तो एक पार्ट जो है इसका कंप्लीट हो गया है। अब इसका हम दूसरी साइड का पार्ट बिल्कुल सेम टू सेम तरीके से बनाएंगे। तो ये देखिए आप इसको ऐसे रख के देख लीजिए, यहाँ तक ये पार्ट हमारा पूरा हो गया। अब हम इस वाले पार्ट को लेंगे, इसमें हमें घटाई इस साइड से करनी है और बिल्कुल सेम तरीके से करनी है। तो मैं एक बार मुड्ढे की घटाई आपको करके दिखाती हूँ, फिर आपको गले की घटाई करके दिखाऊंगी। तो ये देखिए दो फंदे एक साथ लेंगे, दो का एक करेंगे, इस फंदे को लूज छोड़ देंगे, नेक्स्ट फंदे को साथ में लेंगे और दो का एक कर देंगे, फिर से इसको लूज रखेंगे और नेक्स्ट फंदे को साथ में लेंगे और दो का एक कर देंगे।
तो तीन फंदे की घटाई हो गई है। आगे जो स्लिप किए हुए फंदे हैं उनको हम स्लिप करेंगे, जो बनाए हुए हैं उनको बनाएँगे, तो यहाँ तक सिलाई को पूरा कर देंगे। तो ये देखिए यहाँ पर तीन फंदे की घटाई करने के बाद उल्टी साइड से सिलाई को हमने बुन लिया है। इस पार्ट में घटाई उल्टी साइड से हुई है, तो अब हम सीधी साइड से अपने कलर को चेंज करेंगे और सिलाई को बुन लेंगे। फिर यहाँ से हम दो फंदे की घटाई करेंगे, फिर एक की करेंगे। तो जैसे हमने यहाँ पर ये जो राउंड में पाँच इंच है, आधे हिस्से तक इसको बुन लिया था, इतना ही इसको हमें बुनना है। और ये देखिए लास्ट का जो बटन होल हम बनाएँगे, इसमें एक बटन होल हमारा यहाँ पर है। तो यहाँ पर देखिए जो फंदे हमने इसमें डाले हैं पिन में, इसकी दो या तीन सिलाई से पहले हम एक बटन होल यहाँ पर बना देंगे। तो ये हमारा लास्ट का बटन होल यहाँ पर बनेगा, जो कि मैं इसमें बनाऊंगी। तो अब मैं इसे यहाँ तक बुन लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसे मैंने यहाँ तक बना लिया है। अब इसमें हमने जो घटाई की वो उल्टी तरफ से की है गले की, लेकिन यहाँ पर हमारी सीधी तरफ से होगी। तो अब हम क्या करेंगे, ये जो सात फंदे पट्टी के हैं इनको बुन लेंगे और बुनने के बाद एक सेफ्टी पिन में उतार देंगे। तो ये देखिए ये सात फंदे बनाने के बाद मैंने सेफ्टी पिन में छोड़ दिए हैं। अब हम यहाँ से तीन फंदे की घटाई करेंगे। तो देखिए इस तरह से दो फंदे एक साथ लेंगे और दो का एक कर देंगे। इस फंदे को हम इतना लूज छोड़ देंगे। फिर नेक्स्ट फंदे को साथ में लेंगे और दो का एक कर देंगे। फिर से इसको लूज रखेंगे और नेक्स्ट फंदे को साथ में लेंगे और दो का एक कर देंगे। अब आगे हमारे जो बनाए हुए फंदे हैं उनको हमें बनाना है, जो स्लिप किए हुए हैं उनको स्लिप करते जाना है। तो इस तरह से यहाँ से हमारे गले की घटाई शुरू हो गई है। तो ये देखिए अब हम अपने ऐसे ही अपने कलर चेंज करते जाएंगे और यहाँ से तीन फंदे की घटाई हो गई है, फिर दो, फिर एक, फिर एक एक करके घटाएंगे। तेरह फंदे हमने इस वाले पार्ट में शोल्डर के रखे हैं, तो इस वाले पार्ट में भी हम शोल्डर के तेरह ही फंदे रखेंगे और फिर ऐसे घटाते हुए जो बचेगा हमारा उतने पार्ट को हम बिना फंदे घटाए लेंथ को पूरा कर लेंगे। तो मैं इसे पूरा कर लेती हूँ, फिर इसके कंधे जोड़ के और इसके गले की बुनाई करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसके दोनों पार्ट कंप्लीट हो गई हैं। अब हमें इसके कंधे जोड़ने हैं। तो ये देखिए कंधे जोड़ने के लिए बैक और फ्रंट दोनों पार्ट को सीधे से सीधा मिलाना होता है। तो एक साइड के जो कंधे हैं वो मैंने जोड़ दिए हैं, अब हम दूसरी साइड के जोड़ेंगे। तो देखिए कैसे करेंगे। इस तरह से ये जो इसका बैक पार्ट है इसको ऐसे सीधा करेंगे और जो फ्रंट वाला पार्ट है उसको भी हम सीधे से सीधा मिला देंगे। आर्म होल से इसकी जो आर्म होल है उसको मिला देंगे। तो एक साइड का हमने जोड़ दिया है, अब ये दूसरी साइड वाला पार्ट उठाएंगे तो इसे भी हम सीधे से इस तरह से सीधा मिलाएंगे, आर्म होल से इसकी आर्म होल मिला देंगे।
अब देखिए फ्रंट वाले पार्ट में हमने तेरह फंदे कंधे के लिए छोड़े हुए हैं। अब ये जो बैक पार्ट है, इसमें हमारे इस टाइम पे पैंतीस फंदे बचे हुए हैं, तेरह फंदे हमने इस वाले कंधे में जोड़ दिए हैं। तो पैंतीस में से तेरह फंदे यहाँ पर रख लेंगे और बाकी के फंदों को हम दूसरी सिलाई में पलट लेंगे। तो ये देखिए, ये फंदे हमने इस सिलाई में उतार लिए हैं। अब तेरह फंदे फ्रंट वाले पार्ट के हैं और तेरह फंदे हमने बैक वाले पार्ट के इस सिलाई पर रख लिए हैं। अब हम क्या करेंगे, एक फंदा यहाँ फ्रंट वाले पार्ट में से लेंगे, एक हमारा जो अपनी तरफ़ बैक पार्ट के फंदे हैं इसमें से लेंगे, एक बैक से एक फ्रंट से, ऐसे करते हुए इन सभी फंदों को हम इस सिलाई में ले लेंगे। तो ये देखिए, एक सिलाई में हमारे फंदे आ गए हैं। अब इन फंदों को हम बाइंड ऑफ़ करेंगे। तो अब यहाँ से पहले आप जो है दो फंदे का एक कर दीजिए, उसे सिलाई पर ले आइए, फिर तीन का एक, तीन का एक करते हुए देखिए यहाँ पर आपको पहचान मिलेगी। लास्ट का फंदा हमने इस वाले पार्ट का लिया था, तो यहाँ तक के फंदों को हम बाइंड ऑफ़ कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कंधे के जो हमारे फंदे थे वो हमने बाइंड ऑफ़ कर दिए हैं। अब ये 22 फंदे इस सिलाई में है बैक पार्ट के। अब इसमें हम गला बनाने के लिए फंदे उठाएँगे। तो देखिए फंदे उठाने के बाद जो एक लाइन आएगी वो नीचे की तरफ़ होनी चाहिए, क्योंकि हम गोल गला बनाएँगे। अगर आप इसमें कॉलर गला बनाना चाहेंगी तो ये घटाई जो हमने की है बिल्कुल सेम तरीके से ही होगी। और कॉलर गला बनाना चाहती हैं तो आपको जो फंदे उठाने होंगे वो इस साइड से उठाने हैं, क्योंकि जो फंदे उठाने के बाद लाइन आएगी वो सीधी तरफ़ होनी चाहिए ताकि वो कॉलर के नीचे दब जाए। लेकिन मैं इसमें एक गोल गला बना रही हूँ। तो सबसे पहले तो ये जो पट्टी के फंदे हैं इनको हम पिन से निकाल कर सिलाई में डाल लेंगे। तो ये देखिए, ये सात जो हमारे फंदे हैं इनको मैंने इसमें सिलाई में डाल लिया है। अब देखिए मैं यहाँ पर जो है इस क्रीम कलर से गला बनाऊँगी। आप चाहो तो जिस कलर से आपने पट्टी बनाई है उस कलर से भी गला बना सकती हैं, लेकिन अगर आप इस कलर से ये गला बनाएँगी तो आपको क्या करना होगा, ये जो पट्टी के फंदे हैं इनको आप एक बार बुन लीजिए। देखिए कैसे करेंगे, इस तरह से इनको हम बुनेंगे। उल्टी तरफ है, देखिए हमने इनको उल्टा बुन लिया, ताकि जो हम इस तरह से सेकंड कलर से बुने और ये जो हमारी सेकंड कलर लगाने पर एक लाइन आती है ये उल्टी तरफ ही आपकी आ जाए। अब सीधी साइड से भी इन सात फंदों को आप एक बार उल्टा बनाइए। और अगर आप मान लिया पट्टी वाले कलर से ही बनाएँगी तब आपको ये सिलाई बनाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप सीधा धागा जॉइंट करने के बाद आगे से फंदे उठाना शुरू कर सकती हैं। लेकिन अगर इस तरह से ऐसे बनाएँगी तो आपको ये दो सिलाइयाँ इसमें ज़रूर बनानी पड़ेंगी। अब धागे को पीछे की तरफ करेंगे और यहाँ से हम फंदे उठाना शुरू करेंगे। देखिए 22 फंदे तो जो है हमारे ये बैक पार्ट में है। अब ये जो हमारा इतना पार्ट बच गया है इसमें हम 15 से बीस फंदे उठाएँगे। बीस से ज़्यादा नहीं होने चाहिए और पंद्रह से कम नहीं होने चाहिए। तो अब पट्टी इसके देखिए यहाँ बिल्कुल साथ में एक ये जॉइंट मिल जाए, इसलिए यहाँ पर ऐसे सिलाई डालेंगे और एक फंदा हम यहाँ पर बना लेंगे। तो ऐसे करते हुए बिल्कुल फंदे से फंदा मिलाते जाएँगे और यहाँ तक पंद्रह से बीस तक हम फंदे उठा लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से लेकर यहाँ तक मैंने ये उन्नीस फंदे उठाए हैं। और अब ये जो गैप है, ये देखिए, एक तो ये जहाँ पर हमने शोल्डर जॉइंट किया है, एक फंदा हम इस जॉइंट के ऊपर से उठा लेंगे। तो देखिए बीस हो गए हैं। अब यहाँ पर ये जो आपको गैप दिख रहा है, दो फंदे ज़्यादा हो जाएँगे, हम एक ही उठा लेंगे ताकि हमारा जॉइंट मिल जाए, नहीं तो बच्चे का जो गला है काफ़ी लूज हो जाएगा। तो हमने एक फंदा ये जो हमारा बैक पार्ट पे यहाँ पर थोड़ा सा गैप बनता है उसमें से उठा लिया है। तो टोटल हमने यहाँ तक 21 फंदे उठाए हैं। 19 फंदे इस फ्रंट वाले पार्ट के, एक कंधे के जोड़ से और एक ये जो बैक वाले पार्ट में से। अब ये जो 22 फंदे हमारे बैक पार्ट के इस सिलाई पर हैं, इनको भी हम इस तरह से सीधा सीधा ही बना लेंगे। तो ये देखिए यहाँ तक के फंदों को मैंने बना लिया है। अब जैसे कि यहाँ पर बैक पार्ट के और इस शोल्डर के बीच में जो ये एक जोड़ आया है, एक फंदा हम यहाँ से ऐसे सिलाई डालेंगे और उठा लेंगे। ये हो गया। अब एक फंदा हमने ये जो कंधे का जोड़ है इसमें से उठा लेना है। तो ये दो फंदे तो हो गए हैं हमारे इस तरह से, और 19 फंदे उठाएँगे अब हम यहाँ तक। तो आप ऐसे ही करते हुए 19 फंदे उठा लीजिए। अब ये देखिए, अब ये वाले जो पट्टी के फंदे हैं इनको हम यहाँ पर सीधा बनाएँगे। तो इन पिन के फंदों को हम निकाल के पहले दूसरी सिलाई में डाल लेंगे और फिर सीधा बुनेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमने इसके सारे फंदे उठा लिए हैं। सात सात फंदे ये पट्टी वाले हैं, उन्नीस फंदे फ्रंट के, फिर हमने दो फंदे बीच में उठाए थे, बाईस फंदे ये हमारे बैक के हो गए हैं, फिर दो, फिर उन्नीस और फिर ये सात। तो अब देखिए उल्टी साइड से इन सभी फंदों को हमें उल्टा बुनते हुए सिलाई को कंप्लीट कर देना है। तो आप भी इसी तरह से धागा अपनी तरफ कीजिए और उल्टा बुनते हुए सिलाई को बना लीजिए। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो हमारे सात फंदे पट्टी के हैं, ये दो सिलाइयाँ मैं पहले ही बना चुकी हूँ। तो हम ये यहाँ से जो सिलाई बुनना शुरू करेंगे इसे यहाँ तक ही बनाएँगे। अगर अब की बार फिर से हम इस सिलाई को बुन लेंगे तो इसमें दो सिलाइयाँ ज़्यादा हो जाएँगी और गले का जो बैलेंस है वो ऊपर नीचे हो जाएगा, इसलिए हम यहीं से टर्न करेंगे। और ये देखिए इस एक फंदे को स्लिप करेंगे। धाग ऐसे करने के बाद इस धागे को हम यहाँ से ले आएंगे, इसे वापस इस सिलाई पर लेकर जाएंगे और अब यहाँ से इन फंदों को उल्टा बुनते हुए इस सिलाई को कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ तक की तो दो सिलाइयाँ पहले ही बन गई थी और अब आगे की ये दो सिलाइयाँ हमारी अब पूरी हो जाएंगी। तो जो गला है हमारा ये बिल्कुल अच्छे से बनके तैयार हो जाएगा।
तो ये देखिए, पूरी सिलाई को मैंने बुन लिया है। अब हम उल्टी साइड से भी सिलाई को उल्टा बनाएँगे, लेकिन यहाँ से हम इस तरह से दो फंदे कम करेंगे। दो का एक किया, इस फंदे को वापस सिलाई पर लिया और इस फंदे को आप नॉर्मल रखिए, लूज नहीं छोड़ना इसको, और नेक्स्ट फंदे को साथ में लेकर दो का एक कर देंगे। तो यहाँ से हमने दो फंदे कम किए हैं। पूरी सिलाई को अब हम उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर देंगे। एक साथ भी आप यहाँ तीन का एक कर सकते हैं, ये आपकी अपनी मर्जी होगी। तो अब पूरी सिलाई को आप बुन लीजिए। तो ये देखिए, इस सिलाई को हमने बना लिया है। अब दो फंदे हम यहाँ से घटा देंगे। आपका मन करे तो तीन फंदे एक साथ लेके घटा दीजिए, या फिर आप देखिए दो का एक कीजिए, इससे वापस सिलाई पर ले लीजिए, फंदे को टाइट रखिए और नेक्स्ट फंदे के साथ दो का एक कर दीजिए। अब इस पूरी सिलाई को हम उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। तो ये देखिए, हमने सीधी तरफ़ की सिलाई को भी उल्टा बुन लिया है। अब हम क्या करेंगे, एक फंदा यहाँ पर घटा देंगे, दो का एक करेंगे और पूरी सिलाई को उल्टा बुनेंगे और यहाँ लास्ट में जाएँगे तो यहाँ पर दो का एक कर देंगे। फिर हमारी सीधी साइड पर सिलाई आएगी, उसे भी उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सीधी साइड से भी सिलाई को मैंने बना दिया है। अब उल्टी साइड से दो का एक करेंगे और पूरी सिलाई को उल्टा बुनेंगे और लास्ट में भी हम दो का एक कर देंगे। तो फिर देखिए सीधी साइड से जो हमारे सारे फंदे हैं उनको हम बाइंड ऑफ कर देंगे। गले की हमें बुनाई इतनी ही करनी है। तो एक फंदा यहाँ से कम कीजिए, पूरी सिलाई को बना लीजिए, लास्ट में दो का एक करके फिर सीधी साइड से सभी फंदों को बाइंड ऑफ कीजिए। तो ये देखिए आपको मैं बाइंड ऑफ करके भी दिखा देती हूँ, जिससे हमारी यहाँ डिजाइनर फंदे जैसी चैन आ जाए। तो ये देखिए यहाँ स्टार्टिंग में हम दो फंदे का एक फंदा करेंगे, इस फंदे को हम इतना लूज रखेंगे और सिलाई पर लेकर आएँगे। नेक्स्ट वाले दो फंदे साथ में लेंगे और तीन का एक कर देंगे। फिर से इस फंदे को हमें काफ़ी लंबा रखना है, लूज छोड़ दीजिए, टाइट हो गया तो यहाँ से गले की शेप खराब हो जाएगी। नेक्स्ट वाले दो फंदे साथ में लीजिए और तीन का एक कर दीजिए। फंदे को इतना लूज छोड़िए और नेक्स्ट वाले दो फंदे आप इसके साथ में लीजिए और तीन का एक कर दीजिए। ऐसे करते हुए आपको ये सभी फंदे बंद करने हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, गले की जो शेप है वो बहुत ही अच्छी आई है और ये जो धागा है इसको यहीं से कट नहीं करना है। आप इसे या तो करोसिए से या सुई में डाल के थोड़ा सा यहाँ नीचे ला के और फिर टाइट करके बांध के काट दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, गला बनके इसका हो गया है तैयार। अब हमें इसकी बाजू बनानी है। तो देखिए बाजू इसकी मैंने बनानी शुरू की हुई है। ये वाली जो ऊन है ये मेरी ख़त्म हो गई है। ऊपर मैं इसे इस कलर से बिल्कुल प्लेन बनाऊंगी, इसीलिए मैंने इसका गला इस कलर से बनाया है ताकि इसकी रेडीमेड जैसी लुक आए। अब देखिए इसकी बाजू बनाने के लिए मैंने दूसरी का भी बॉर्डर तैयार किया हुआ है। आपको मैं इसकी थोड़ी सी मेजरमेंट बता देती हूँ, बाकी मैं आपको इसकी घटाई बताऊँगी। तो यहाँ पर मैंने लिए हैं तैंतीस फंदे और फंदे डिजाइनर डाले हैं, हल्के से लूज हाथ से डाले हैं।
सेम मैंने बॉर्डर बनाया है, जैसे यहाँ पर ये चौदह सिलाइयों का बॉर्डर बनाया है जिसमें सात लाइनें आ गई हैं। तो ये बनाने के बाद इसमें मैंने तीन फंदे बढ़ा दिए हैं। तीन फंदे बढ़ाने के बाद हमारे हो गए हैं छत्तीस फंदे। ये डिजाइन छः के मल्टीपल एडजस्ट होता है, जैसे कि मैंने आपको डिजाइन बनाना बताया है, सेम तरीके से आपका ये डिजाइन एडजस्ट हो जाएगा। फिर आपने हर चार सिलाई के बाद एक फंदा यहाँ से, एक फंदा यहाँ से, फिर हर चार सिलाई के बाद एक फंदा यहाँ से, एक फंदा यहाँ से बढ़ा देना है। अगर आपके पास ऊन ज़्यादा हो तो आप पूरी बाजू में भी यही दोनों कलर का डिजाइन बना सकती हैं। जैसे जैसे फंदे बढ़ते जाएंगे आपका डिजाइन दोनों तरफ एडजस्ट ऑटोमेटिक होता चला जाएगा, आपको फंदों का हिसाब आ जाएगा। और अगर प्लेन बनाना चाहती हैं तो ऊपर आप इस तरह से प्लेन बना सकती हैं। तो अब मैं इन दोनों बाजू की जो लेंथ है वो पूरी कर लेती हूँ, फिर मैं आपको इसकी घटाई बताऊंगी कि हमें बाजू की घटाई कैसे करनी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसकी एक बाजू मैंने बिल्कुल कंप्लीट कर ली है और दूसरी बाजू मैंने यहाँ घटाई तक की बना ली है। यहाँ से यहाँ तक इसकी मैंने जो लेंथ बनाई है वो आठ इंच से थोड़ी सी ऊपर है और यहाँ पर मैंने इसमें जो टोटल फंदे बनाए हैं वो अट्ठावन फंदे बनाए हैं। अब इसमें हम यहाँ घटाई करेंगे, तो इसमें हम घटाई चार, तीन, दो और दो फंदे की करेंगे। तो एक बार की घटाई मैं आपको करके दिखा देती हूँ। फिर देखिएगा, यहाँ से हम दो फंदे का पहले इस तरीके से एक फंदा करेंगे। घटाई आप सीधी या उल्टी किसी भी साइड से कर सकती हैं। इस फंदे को आपको लूज रखना है और सिलाई पर ले आना है। नेक्स्ट फंदे के साथ में लेकर दो का एक करना है, फिर से लूज रखिए और सिलाई पर ले आइए, दो फंदे का एक कीजिए, फिर से इसे लूज रखिए और सिलाई पर ले आइए और दो का एक कीजिए। तो यहाँ से चार फंदे की घटाई हो गई है। आगे हम अपनी पूरी सिलाई को बुन लेंगे। फिर यहाँ से भी हम जब सीधी साइड से बुनेंगे तो चार फंदे की घटाई कर देंगे। तो ये देखिए, अब हमें यहाँ से घटाई करनी है। तो जैसे हमने यहाँ से चार फंदे घटाए, ऐसे ही हम इस साइड से घटा देंगे। तो दो फंदे का एक करेंगे, फंदे को लूज छोड़ देंगे और सिलाई के ऊपर ले आएंगे। फिर से दो का एक करेंगे और सिलाई पर लाएंगे, फिर दो का एक करेंगे और इसे लूज रखते हुए सिलाई पर लाएंगे और दो का एक कर देंगे। तो चार फंदे की घटाई हो गई है। पूरी सिलाई को बुनकर कंप्लीट कर देंगे। तो ये देखिए, दोनों तरफ से चार चार फंदे की घटाई हो गई है। अब हम तीन फंदे की घटाई यहाँ से करेंगे। पूरी सिलाई को बुनने के बाद फिर तीन फंदे की घटाई यहाँ से करेंगे, फिर दो फंदे की, फिर यहाँ से भी दो फंदे की, फिर से यहाँ से दो फंदे की और फिर से यहाँ से दो फंदे की। यानी टोटल जो घटाई होगी वो चार तीन दो दो। तो ये घटाई करने के बाद फिर जितने भी फंदे बचेंगे उनको हम ऊपर से बाइंड ऑफ कर देंगे। तो मैं इसे बना लेती हूँ, फिर हम इसकी सिलाई करेंगे।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें मैंने घटाई कंप्लीट करने के बाद ये सारे फंदे बाइंड ऑफ कर दिए हैं। और जब आप इन फंदों को यहाँ से बंद करो तो हल्के से लूज हाथ से बंद कीजिए ताकि ये ऐसे स्टिचेबल बने। अगर टाइट हाथ से बंद किए तो ये किनारी बच्चे के शोल्डर पर फिर चुभ सकती है। अब देखिए इसकी जो टोटल लेंथ बनी है यहाँ से यहाँ तक, ये साढ़े नौ इंच बाजू तैयार हो चुकी है। अब हमें इसकी सिलाई करनी है। देखिए सिलाई इसकी बाजू की भी और दोनों साइड की बिल्कुल सेम तरीके से होगी। तो यहाँ से मैंने धागे को जॉइंट कर लिया है। अगर आपके पास सेम कलर का धागा यहाँ पर फंदे डालने वाला बचा हो तो उसी को सुई में डाल लीजिए। अब मेरे पास ये वाली ऊन बिल्कुल ख़त्म हो गई है तो मैं इसी कलर से इसकी सिलाई करूँगी। तो यहाँ से मैंने ऊन को जॉइंट कर लिया है। अब देखिएगा इस तरह से बिल्कुल ये जो हमने फंदे डाले हैं इस किनारे पर हमने सुई को डाला है और इसके यहाँ से हम सुई को इस तरीके से निकाल देंगे। अब दूसरे कलर का धागा है, यहाँ से दिखाई ना दे इस वजह से हम यहीं से इसके जोड़ अच्छे से मिला देंगे। अब देखिए जहाँ से हमारा ये धागा निकला है इसके पीछे की तरफ से हम ऐसे सुई डालेंगे और जहाँ पर देखिए ये धागा निकला है उसके अगली साइड पर हम सुई को निकाल देंगे। सिलाई ज़्यादा मोटी नहीं होनी चाहिए, जैसे एक एक फंदा हम एज स्टिच का छोड़ते हैं उतने में ही इसकी सिलाई कंप्लीट होनी चाहिए। अब देखिए यहाँ पर ये धागा निकला है तो इसके पीछे वाले हिस्से पर हम ऐसे सुई डाल देंगे यहाँ से बैक की तरफ, और जहाँ से धागा निकला उसके अगले हिस्से पर ऐसे सुई निकालेंगे। जब हम इस तरीके से सिलाई करते हैं तो इसमें फिनिशिंग बहुत अच्छी आएगी। और देखिए एक तो हम धागे को ऐसे खींचते हैं, इसको ऐसे नहीं खींचना है, ऐसे रखना है। अब यहाँ पर धागा निकला है तो हम यहाँ से सुई को डालेंगे, इसके अगले वाले हिस्से पर हम इस सुई को ऐसे निकाल देंगे। ये देखिएगा, एक बार मैं आपको फिर से इसमें सिलाई करके दिखाती हूँ। ये देखिए यहाँ धागा निकला है तो इसके बैक वाली साइड से ऐसे सुई को डालेंगे और फ्रंट वाले हिस्से की तरफ ऐसे हम निकाल देंगे। तो अब आपने देखिएगा दोनों बाजू की सिलाई बिल्कुल ऐसे ही करनी है यहाँ तक की, और ये जो इसकी दोनों साइड हैं इसको इस तरह से उल्टा करने के बाद इसकी भी सिलाई आपने ऐसे ही करनी है। तो मैं ये सारी सिलाई कर लेती हूँ, फिर आपको मैं इसकी बाजू जोड़ना बताऊँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने जो है इसके साइड के पार्ट भी सील दिए हैं, बाजू की सिलाई हो गई है। एक साइड की बाजू मैंने सील दी है, दूसरी साइड की मैं आपको सीलना बता देती हूँ। तो बाजू को आप इस तरह से सीधा कर लीजिए सीलने के बाद, और आप देख सकते हैं हमने दूसरे कलर से सिलाई की है तब भी इसमें वो धागा दिखाई नहीं दे रहा है। तो आप इसी तरीके से सिलाई कीजिए। अब देखिए यहाँ पर जब हम सीलते हुए आए तो ये धागा लंबा था, मैंने इसको सुई में छोड़ दिया है। इस बाजू को देखिए अब हम यहाँ से ऐसे डाल देंगे सीधा करने के बाद, और इसको आर्म होल में हम इस तरीके से अटैच करेंगे। यहाँ पर भी मैंने छोटा सा धागा छोड़ रखा है, इस वाले के साथ सबसे पहले तो इसकी नोट लगाएंगे।
ये देखिए, नोट लगाने के बाद अब इसको हम इस तरीके से यहाँ आर्म होल में अटैच कर देंगे। इससे ये जो है बाजू हमारी इधर से उधर जरा सी भी नहीं हिलेगी, बिल्कुल इसकी सिलाई फिट आएगी। तो ये देखिए, जो इसका जोड़ है और ये वाला जोड़ है, इन दोनों को मैंने अच्छे से मिला दिया है। और अब हम यहाँ पर एक दो बार सुई को ये जो जोड़ हैं इनको मिलाने के लिए ऐसे निकाल लेंगे ताकि ये जो बाजू है थोड़ी सी भी इधर से उधर ना हो, नहीं तो फिर ये बाजू सरक जाएगी और पहनने के बाद ये बाजू फिर घूम जाती है। इसलिए यहाँ पर आप कम से कम दो बार सुई ज़रूर निकाल लें, हो सके तो तीन बार निकाल दीजिए। तो ये जोड़ आपस में अटैच हो गए हैं। अब देखिए, जैसे हमने ये साइड की सिलाई की है, बाजू की की है, वैसे ही हम आर्म होल में अटैच करेंगे। ऐसे सुई डाल लेंगे, इससे हम देखिए ऐसे करके यहाँ पर निकाल देंगे। और देखिए, इसको हमने ऐसे नहीं खींचना है, ऐसे रखना है। जहाँ से धागा निकला है इसके पीछे वाले हिस्से से देखिए यहाँ से सुई डालेंगे और फ्रंट वाली साइड पर निकाल देंगे और फिर ऐसे ही आपने करते जाना है। फिर यहाँ से डालेंगे, इसके अगले सिरे पर निकाल देंगे, बैक साइड के सिरे से ऐसे सुई डालेंगे और ये देखिए ऐसे हम निकाल देंगे। ज़्यादा मोटी सिलाई नहीं होनी चाहिए और बिल्कुल थोड़ी थोड़ा सा इसको लेते हुए ऐसे आपने इसको राउंड में सील देना है। और ये आपने ज़रूर याद रखना है, ऐसे धागे को बिल्कुल नहीं खींचना है, ऐसे खींचते जाइएगा। इसके पीछे वाले सिरे पर ऐसे सुई डालिए और आगे की साइड पर ऐसे निकाल दीजिए और राउंड में इसकी सिलाई कर दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आप सब देख सकते हैं बहुत ही प्यारा सा बेबी Cardigan बनके तैयार हो गया है। ये दो महीने से लेकर छः सात महीने के बच्चे को आराम से आ जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये बेबी Cardigan पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.